वेलकॉम टू बीनारावल रेसिपी अब तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब ज़रू कर ले और बेल के सिंबोल पे भी क्लिक ज़रू करें ताकि आने माले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले नमस्तकार बीनारावल रेसिपी में आपका स्वागत पे आज में बनाने जा रही हूँ गुजरात की फैमस रेसिपी केरी नो फजेतो जिसे आम का पकवान भी कहा जाता है जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही स्वादिश्टी रेसिती है इसी बनाने में सिर्फ दो मिलेटी लगते है तो चलिए शुरू करते हैं केरी नो फजेतो बनाना केरी नो फजेतो यानि की आम का पकवान बनाने के लिए हमें चाहिए दो पक्के हुए आम में इसे हम चार से पांच लोगों के लिए आम का पकवान बना सकते हैं तो शुरू करते हैं आम का पकवान बनाना इसके लिए हमें चाहिए दो पर्तन एक खाली पर्तन और एक पर् कि पार उस तरह कि आधम को हाथ में लेकर उसे गोल लिजे यू अ अ इस तरह exhibitions होता है अ लगो जाटा है değiş और उपर निकाला इस तरह सुप पर के दो मुखश वाग है वू कि अ निकाल के प्गयर ऑश्म मेशिश निकाल ए था यह सारे आम का जीस निकल लीजी इस तरह से कोल कर अब आम की गुटली बाहर आ गईये अब इसे हम पानी वाले घटन में डालेगी चिरका है उसमें जीसे वो निकाल के इस तरह से खोल लेना है तो पहले जो आमने बर्तन में गुटली डाली है उससे साफ कर लेगे इस तरह से गुटली को अच्छी तरह से दो लेते हैं ताकि उसमें जो जूस बच जा है वो पानी में आ जाए आप देख रहे हैं कि गुटली एक दम साफ हो गई है इसमें बिल्कुल भी जूस नहीं बच इस तरह से चलके को साफ कर लेना है इस तरह से आम की चलकी का भी जूस निकल लिया है इसी तरह से दूसरे आम का भी जूसम निकल लेगे इस रेसिपी में आम में जरा सा भी जूस नहीं बचता इस लिए इस रेसिपी को फजिता बोलते हैं तो चली हमने इसमें से चलके में सबसे पानी में गुटली दोई थियो पानी और आम का जूस मिला कर उसे मिक्सर जाल में प्रॉस कर लिया है अब इसकी थेक्नेस इस तरह से हो गई है अब हम आगे की प्रोसेस करेंगे सबसे पहले ग्यास पर एक बर्तन रखकर हमें दो छोटी चमच घी डालना है घी गरम होने के बाद हम इसमें जीरा डालेगे आप चाहे तो गी की जगा पर तेल भी यूस कर सकते हैं एक चोटी चमच जीरा है अब इसमें हम 14 चोटी चमच हिंग डालेगे चार से पांच निम के पट्टे गारलिक अग्रफ और हरे मिर्च की पेष्ट दो चोटी चमच लेते हैं इसके बाद हमने जो पल्क तैयर किया है गो डालेगे पल्क दणने के बाद हम सारे मसाली डालेगे एक चोटी चमच लाज फिर्ज पावडर वन चोटाइच चोटी चमच लदी पावडर एक चोटी चमच जीरा पावडर स्वादन विसार नमक डालेगे स्वादन विसार गुड़ डालेगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे आप देख रहे हैं ठीकनेस बहुत ही बढ़िया है ग्यास की आज को मिडियम रख लेगे और इसे हम दो मिलिट तक पकावड़ यांता है यानि कि हमारा अमका पॉजय था यानि कि आमका पपकवान इसे आप रूटी के साथ पराठे के साथ और चावल के साथ सरु कर सकते हैं इससे island बंढ़ अपने घर याम का भी बनाईया आमका पन्ना और हमारे वीडियो को लाइक जरूड़ किजेHO key कई अगर आपको अमारे रेसिपी अच्छी है तो तक मारे वीडियो को लाइक कीजिए